हाँ बच्छों आप लोग कैसे हैं मैं उम्मीद कर दो कि आप ठीफ होंगे और लागडाउन का पारण भी कर रहे होंगे और सही इस्तेमाल करना के लिए हमारा ज़रूरी मकसद भी है कि अपने क्लास से नहीं आई तो ऑन्लाइन क्लास से आप पादा उठाते रहिए और टाइ पादेकों में क्लियर करता हूं अगाज में बाद तो क्लास नाइ समें डिफरेंस बिट्रूर अले ट्रुड़लाइजर मतत्क जो मैं पार्ट लग्वार होता है तो बिइस प्रणार ने नेशन भाइजर ले डिया अब हो इसी बात दी है कि मैं मैं में पहला किया होगा अव आपका नेशियरल सबस्टेंस होता है एक नेशियरल सबस्टेंस होता है और यह जो इसफेस में आपका क्या हुआ यहां पे एनिमल भी होसकता है आपका इनिमल वेस्ट लाएगा और इसके साथ सब क्या हुआ? household waste household waste ठीक है? अब क्या हुआ? decumblish of animal waste और household waste आप पर चुके हैं फिछले वीडियो में animal waste में क्या हुआ? जिसे में का animal का डंक हो गया, urine हो गया उसका लिटर नी, wedding material और household waste में क्या हुआ? जिसे हम तो घर का जो आपका waste होता है जिसे हम सब्जी कुक करते हैं तो उसका जो पील होता है या उसके रिलेटर और भी जो waste उसको collect किया और collect करने के बाद सा decumbosition होगा by using of micro-organism तो यह क्या आपका natural substance होगा? अब यह natural substance जो बने कैसा? decumbosition आप waste इसमें waste में क्या animal waste रहेगा और household waste मैं कहाँ animal waste में क्या होगा? animal waste में आपका उसका dunk litter, fury और आपका bedding material means litter में उसकी को बोलते है bedding material और household waste में होगा कि जो हम vegetable या cook करते हैं vegetable को cook करते हैं इसका waste part क्या होगा? remove कर देते हैं जैसे like tea तो इस सब को collect किया और collect के मारत का decomposition हो गया waste break हो गया और break होने के बाद जो बनेगा हुआ हमाना क्या हुआ? malware होगा लेकिन fertilizer में क्या होता है? fertilizer क्या हुआ? या आपका chemical substance होता है chemical substance ठीक है? या आपका organic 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 substance ठीक है? chemical substance बाद को में क्या हुआ? ammonium sulfate ammonium sulfate ammonium sulfate ठीक है? और organic substance ये यू रिया ये क्या chemical substance या organic substance बना होता है ठीक है? और मतलब ये कहूँ जो chemical substance या organic substance बना थी human made human के दोरा इसको develop किया आता है लेकिन आपका ये जो है ये निश्रल पॉससस से बनेगा ये आपका जो बनेगा artificial process से बनेगा कौन? fertilizer fertilizer के आपका chemical substance होता है या तो organic substance होगा और जो बनेगा हूँ आपका artificial process मतलब वो बनेगा चहाँ पे factory बनेगा लेकिन ये आपका आपका बनता है field में तो आपका ये बनेगा field में और ये बनेगा आपका factory बनेगा दूसरी बात क्या होता? दूसरा defense क्या होता है? man works जो होता है man works man works are not nutrient specific nutrient and specific are not nutrient specific जबकि फट्लाइगर क्या होता है? ये आपका nutrient specific होता है nutrient specific होता है ठीक है? मतलब आप जो man works को add कर रहे हैं हम मैं सोचू को जीए मैं man works man works farm yard man works farm yard farm yard man works y f y m farm yard man works तो मुझे क्या मुझे मिलेगा? nitrogen, phosphorus and potassium ये मिलेगा लेकिन मैं यूरिया की बात करूँ यूरिया ठीक है? यूरिया इससे क्या होगा nitrogen क्या होगा? nutrient मिलेगा तो ये क्या होगा? nutrient मिलेगा ठीक है? ये तुझे दूसरा difference होगा है मतला ये आपका man works होता है nutrient specific नहीं होता है जब कि आपका fertilizer क्या होता है? वो आपका nutrient specific होता है ठीक है? तीसरा difference क्या होगा? fertilizer क्या होगा? मैनुवर में next difference जब होगा कि मैनुवर क्या करेगा? मैनुवर जब होगा वो slowly क्या होगा? release होता है बतला ये आपके slowly absorb slowly absorb by the root root of plant plant से प्रोफ हो बतला ये आपके slowly absorb by the root of plant जो आपका मैनुवर में add या उस मैनुवर में जो भी आपका nutrient होगे वो nutrient वहां से क्या हुआ? release होगा कि प्लांट की जो root होगी उससे जो absorb करेंगो slowly absorb होगे मैकार की जो मैनुवर में आपका nutrients होगे slowly release होगा और वहां पे absorption होगा absorption rate भी क्या होता है? slow होता है किसमें ये condition की जबाया थी? मैनुवर भाया थी रिपीट में कर दे रहा हूँ मैनुवर में ने कहा कि मैनुवर में जो आपका nutrient होगा slowly क्या release होता है और इसी के साहता तर वो absorption जो rate होगा root of plant क्या होगा slow होगा लेकिन आपका fertilizer में ऐसा नहीं होता है fertilizer में क्या होता है जो आपका nutrients होता है easily absorbed by water easily absorbed by root of plant by root of plant जो आपका fertilizer होता है वो fertilizer क्या होगा भई हमें पता है जो भी आपका nutrients होता है वो root of plant के दोरा absorb होता है ठीच है वाटर में डिशॉल्ल के तो यह रूट एब्सॉप करेगा नालक जो भी न्यूट्रेंट पाई जाएगा कि नायट्रेजन है पास्फोरर्स है नायट्रेजन पास्फोर्स प्रोटेंशियम क्या हुआ रूट के ज़ोड़ा आदसानी से इसली क्या रोगा एब्सॉप हो जाएगा इसमें कंडिशन पाई जागी फट डाइजरम पाई जागी ने डिफ्रेंस क्या होगा इसमें क्या होगा इंकन्वीनियन होगा इंकन्वीनियन इंकन्वीनियन तू होल्ड ठीक है मतलब इसको क्या हुआ होल्ड करने में इसमें इंकन्वीनियन ग rocks कॉटा कॉंवे va beginelle i a cape इस्सकAttरर यह हमें इसको ओल्ड करने में कॉबलम होता है एक वा बड़ा और भारी होता है इस नाते यह क्या हुआ, problem होता है, hold करने में लेकिन इसमें क्या हुआ, such condition is not found such condition is not found मतलब यह क्या हुआ, इस तरह इसमें कोई problem होती कि यह concentrated form में होता है, ठीक है और compact and concentrated होता है, इस नाते क्या हुआ, fundraiser को क्या हुआ, इसको hold करने में या ट्रांक्वोड करने में प्रजारा प्रांफोर्ड करने में क्रॉबलम नहीं होती है कि फितpekt की उरिया लेने के एक होती है इत्तिक कि अ क्वंटीटी में आका फेटलाइजयर में सरेमander नैके थो दोनों का फरसंटिज की आवज तेमें तुम इसमें क्या Compact and Concentrated Form में होता है, Fertilizer, इसना से इसको ट्रांस्पोर्ट करने में Easy or Easy होता है, जब कि यह क्या हुआ, इसमें content, जो nutrient का percentage है, वो क्या होता है, और लेकिन उसकी quantity जो होगी, मतलब मैंनमा की quantity जो होती है, वो big होती है, जाना होती है, इसना से इसको ट्रांस् ठीक, तो मैं और defense की बाद करने की में पाज़ प्रेस नहीं, आप इसकी shot ले सकते हैं, फिर मैं अगले defense की बाद में करूँ यहाँ पे, इसकी shot ले नहीं होगे, मैं इसको मिटाब होता हूँ, उसके बाद मैं next defense की बाद करता हूँ ठीक है, जो अगला defense होगा, क्या, यह जो आपका manual होता है, manual होगा, इसको होगा, cheap होगा, cheap and prepared in, prepared in, prepared, prepared in field, ठीक है, जब कि यह आपका fertilizer होगा, costly होगा, ठीक है, and prepared का होगा, prepared in factory, बनेगा आपे, यह अपका factory में बनेगा, कौन? बना सकते हैं, अपने घर के बाद में जो इस्पेस है, उसमा बना सकते हैं, और यह cheap होता है, लेकि आपका fertilizer होता है, वो costly होता है, और कहां पे बनायत इसको factory में बनायाता है, ठीक है? यह इतना आपका difference होता है, इसका manure और fertilizer difference, चार आपने पहले पट्चुगे रहा है, वो इसको repeat कर दे रहा हूँ, Manner क्या होगा? वो आपका natnants होता है, बनाये है, इसका किसी, आपका animal waste और आपका household waste के दुररा जबकि आपका fertilizer होता है, Kêmेकal से बना होता है, यह और ओगनिagt सब्सец होता है, यह क्या होगा? आपका chemical substance होता है, बनाये है जो मेनवर होता है वो आपका क्या हुआ? नियूटरेंट इस्टिक नहीं होता है जब कि आपका परडलाइजर नियूटरेंट इस्टिक होता है मैंने यूरिया का एक्जाम पर उते में दिया था फिर आपका next difference होगा कि मेनवर जो होगा वो क्या करेगा? मैंवर को क्या होगा मैंवर सब्सक्राइब होता है और इसको बनायाता है और इसको बनायाता है एक डिफिरेंस और का मैंवर क्या होगा ट्राइब क्योंटैटर क्या होता है इस इसको क्या होगा ट्रांपोर चरने में आसानी होते है ओर इसकी क्या होती है क्या होती है, एक डिसेंस और होता है, जो आपका इसमें कडिए के ह sparkling जो आपका percentage की बात का भी हर यहां पर percentage of nutrients percentage of nutrients yeah, so, many are very less amount में यहां बात कहीं यहां पर manworth contain very less amount of nutrient less amount of nutrient जब कि यह क्या होगा आपका जो six difference आपका किस्तम fertilizer का होगा यह क्या होगा fertilizer it contains it contains large amount of large amount of nutrient मतलब जो आपका मैनवर होगा उस मैनवर में जो आपका nutrient मतलब की quantity क्या होगी काम होती है जब कि आपका fertilizer में उसकी quantity क्या होगी ज़्यादा होती है तो इस तरह हमारा क्या हुआ कि आपका मैनवर और fertilizer का difference complete हो गया ठीक है मैं भी तो समय में आया होगा फिर मैं next topic की बात करता हूँ irrigation की बात करता हूँ मैं ठीकि इसकी screen साउड नेवा चाहते लिए सकते हैं आप अब मैं next topic की बात दो irrigation next क्या होगा irrigation irrigation क्या होता है इसको पहले पर समय irrigation सबस्टास के सहां खिचाय कहते है हम क्या खेट में पानी कर लुट में प्लान्य को अपका टफाले कर दीना पानी को इक उल chỉं जैसे देखा हो आपने जब हम भी कभी भी इंद या चारे वो जोड़ा करेंगे तो परलए हम थेट में करेंगे कर दोड़ा बाइन, जो आप आपंग शोई कर देंगे जाए वो बाइडा ECN शृटम तो फेल्ड में वो पो बाइडाम है था मतल्म जान बाइ श्टम करेंगे मतल्म यहां पर हैं 15000 जोगी in this process in this process supply to the water supply to water in fields card irrigation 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 process what is in it supply of water in field in field what is on the field we call irrigation what is on the field water supply what is on the field करते हैं, अब बते हैं इडिकेशन क्यों कि आरता है? बहुई इडिकेशन हैं तो भाव सारी प्रप्रवसिता इसे इस आप करेंगे, तो उसे में और जिसे में करा में पाप वी इस फिल्ड में क्या हुआ, पानी को हमने सप्लाई कर दिया, जब पानी को सप्लाई कर देंगे, तो यह हमारा क्या करता है, इरिगेशन करता है, ठीक है, तो जब मोईस्टर की कमी होती है, तब हम क्या हुआ उसमें इरिगेशन कर देते हैं, मतलब उसमें जो मोईस्टर है, मत सब्सक्राइब करेंगे तो क्या हुआ बात यहां पर कर रहा हूं कि इजिगेशन का एडवांटेज क्या है यह बात करने यहां रहा हूं लेक्स इजिगे टॉपिक है अडवांटेज इस ओफ इरिगेशन पहला अडवांटेज क्या हुआ इरिगेशन क्या करेगा इरिगेशन इरिगेशन हर्फ टू इस अप्लाइब शप्लाइब supply of nutrients यहापः nutrients में क्या होगा? hydrogen and oxygen to plants ठीक है irrigation क्या रहे है इंटेशन के रहे हैं supply of nutrients hydrogen and oxygen water वापका है तो इस water molecule में क्या मिलेगा? hydrogen मिल जाएगा तो oxygen मिल जाएगा नहीं मिलेगा इपने पड़ा भी होगा होगा हूपे न्यूट्रियंट्स में, ठीक है, तो यहां पर जो वाटर गिया हम सप्लाई करते हैं, इरिगेशन प्रॉक्सेस से, उस प्लांट को क्या हुआ, न्यूट्रियंट को मिलेगा, हाइडरेज और ऑक्सिजन मिल जाता है, अगर हम इरिगेशन ना करें, तो हमें दो न्यूट्रिय वाइड मॉट्शर, मॉट्शर, क्या र गार हेडारै इरिगेशन करें का करी थारेगा, मॉश्चे पलसे हैं Healthcare यहां पर हो तोोन, मुझाव यहां पर अम सv przeci इसमें देखा होगा जो भी हम फील्ड को जो उसे प्लाउजिंग कर दें तो प्लाउजिंग के बाद या हम टाइम क्या होगा उसमें इरिगेशन करते हैं तो मैं बगाँ सीट सो होने से पहले उसमें क्या हूआ उसकी माश्चर को हम देख देखे देखे हैं क्या हो, moisture को correct करेंगे, किस तो file को और इस ते जावा help किसमें करेगा which help in germination of sea ठीक है, दूसरा देखिए advantage क्या होगा ये कहना रहेगा absorption of nutrient absorption of absorption of nutrient मतलब irrigation के दार क्या होगा irrigation के दार क्या करेगा कि हम जो भी nutrient का क्या गरेगा, absorption होगा भई जो भी nutrient है, वो plant क्या होगा, डायेटली अब्सॉर्ब कर नहीं सकती है वो water में dissolve जाएगा और dissolve होने के बाद क्या हुआ, root क्या करेगा उस nutrient को absorb कर लेगा, तो हम भी irrigation करेंगे जो irrigation करेंगे, तभी को क्या होगा वो water में nutrient डिजॉल हो पाएगा ना, जब डिजॉल होगा तभी तो plant की root क्या करेगा तो अब्सॉर्ब करेगा, तो हम क्या हुआ next benefit क्या मिलेगा में कि absorption of nutrient में help करेगा क्या? irrigation this is the next benefit next benefit क्या होगा, क्या क्या होगा, irrigation help irrigation help to growth and development of development of root root of plant root of plant root which is a root root we will water irrigation soil and root is just a proper way inside of soil growth and growth after its roots can be water control from soil dry soil so dry soil which need तो जो आपका रूट है वो रूट साइज से ग्रोथ कर पाएगी और डेबलमेंट हो पाएगा उसका उसी की वाज़ा से क्या हुआ हमें प्रोडेक्शन ही फाइदा मिलेगा दूसरा क्या होगा इरिगेशन क्या करेगा इरिगेशन है तो इंक्रीज इंक्रीज नमबर ओफ नमबर ओफ एरिएल पार्ट एरिएल पार्ट ऑफ प्लाट भाई क्या करेगा इरिगेशन के तो आपका इरिगेशन साइज से होगा तो न्यूट्रियन साइज से मिलेगा और न्यूट्रियन साइज से मिलेगा तो उसमें जो आपका इरिएल पार्ट है मतलब जो साल के अपन वाला पार्ट है वो सही से ग्रोगर करेगा, उसकी नमबर बढ़ेंगे उसमें ब्रांचिट बनेगे और जब ब्रांचिट जादा होंगे उसमें क्या फ्रूट ज़्यादा बियर करेगा जादा फ्रूट इसमें पॉड़क्शन होगा और food production ज्यादा होने की वजह से क्या होगा उसका crop production ज्यादा होगा तो ये भी क्या होगा, एक benefit क्या होगा रहेगा जो aerial part है, उस aerial part का number क्या होगा, इंक्रीज हो जाएगा और जब aerial part का number इंक्रीज होगा, तो उसकी वजह से उसका crop production बढ़ जाएगा ठीक है तो आपका ये होगे 5 जिफ्रेंस हो गया ठीक है तो बस इतने ही आपका एडवांटेज आफ इरिगेशन आप पर हेडिंग शूट गई आडवांटेज आफ इरिगेशन ठीक है तो उम्मीद करता हूं कि आपको ये समझ में आये होगी अगर आपको कोई काबलम हो दी तो आप वाट्सब पर ठीक है जो गुरूप का वाट्सब नंबर वाट्सब गुरूप है या आप पर स्क्रीन साट आप ले सकते हैं